आज मैं आपको तीन indicators बताऊंगा जिसमें ना थर्ड वाली बहुत स्पेशल है। वैसे आपको नहीं पता हो तो बता दूं, हमारे चैनल पर indicators की सीरीज़ चल रही है, जिस सीरीज़ में हम सभी indicators को स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। और इस वीडियो के बाद मन करे तो चैनल पर जाना, ऑल indicators के नाम से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, उसे क्लिक करके आप वीडियोस को देख सकते हो। फर्स्ट वाली Indicator सच में आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बट सेकंड वाले Indicator में ना थोड़ा सा प्रॉब्लम है। इससे पहले हमने आरएसआई को सीखा था, अभी नेक्स्ट है relative vigor index. ये Indicator कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। intraday trading करना हो तो टाइम फ्रेम को पाँच या पंद्रह मिनट का कर लेना। फिर Indicator की राइट साइड को देखो तो आपको कुछ नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, जिसमें बीच में ज़ीरो है, ऊपर की साइड पॉजिटिव वैल्यू है और नीचे की साइड नेगेटिव वैल्यू है। तो जब भी आपको कुछ ऐसा दिखाई दे किसी भी Indicator में तो वो एक oscillator indicator होता है। Oscillator मीन्स एक ऐसा Indicator जो ज़ीरो से हंड्रेड के बीच में फ्लक्चुएट करता है एंड मार्केट की स्पीड को बताने की कोशिश करता है। तो इस Indicator को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। उसके लिए आपको जहाँ पे ज़ीरो लिखा है वहाँ पर ऐसा आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देना है। प्लस पे क्लिक करोगे तो लाइन ऑटोमेटिकली प्लॉट हो जाएगी। अब आपको ज़ीरो लाइन से ऊपर की साइड क्रॉस दिखाई दे तो एक सेल सिग्नल मिलेगा, ज़ीरो लाइन से नीचे की साइड क्रॉस दिखाई दे तो बाय सिग्नल मिलेगा। बट आपको ये भी देखना है कि क्रॉस के टाइम Indicator की वैल्यू कितनी थी। अगर ऊपर की साइड क्रॉस मिले तो जितना ज़्यादा पॉजिटिव नंबर रहेगा उतना ज़्यादा एक्यूरेट होगा signal. Same as negative side में भी आप चेक कर सकते हो। मैंने आपसे कहा था कि सेकंड वाले Indicator में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो चलो बताता हूँ। ये वाला Indicator आरएसआई के जैसा है, बट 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 ये वाला आरएसआई नहीं है। इसमें भी ऊपर वाली लाइन को अपर लिमिट कहा जाता है जो कि 80 का होता है, और नीचे वाली लाइन को लोअर लिमिट कहा जाता है जो कि 30 का होता है। यूज़ करना काफ़ी इजी है। अगर Indicator की लाइन 80 को टच करती है तो एक सेल सिग्नल मिलेगा और 20 को टच करती है तो बाय सिग्नल मिलेगा। बट इसमें प्रॉब्लम ये है कि सिग्नल्स काफ़ी बार फेल हो जाते हैं। सो सही सिग्नल कैसे पता कर सकते हो वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। पहले थर्ड वाले Indicator को सीख लेते हैं, smi ergodic indicator and oscillator. MACD indicator अगर आपको यूज़ करना आता है तो ये वाला बिल्कुल ऐसा ही Indicator है। ऊपर की साइड अगर ब्लू लाइन ऑरेंज लाइन को ऊपर से नीचे की तरफ काटे तो सेल सिग्नल मिलेगा। डाउन साइड में अगर ब्लू लाइन ऑरेंज लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ काटे तो एक बाय सिग्नल मिलेगा। और इन सभी indicators को अगर आप यूज़ करते हो तो स्टॉप लॉस लगाना मत भूलना। relative vigor index indicator को इंट्राडे में यूज़ कर सकते हो, बट ये सिर्फ Indicator है, 100% सिग्नल एक्यूरेट नहीं होते हैं। सो यूज़ करने से पहले पेपर ट्रेड में बैक टेस्ट करके आप चेक कर सकते हो। और इन indicators में जो सिग्नल मिले उनकी एक्यूरेसी को अगर बढ़ाना हो तो जहाँ पे indicators बाय या सेल सिग्नल दे वहाँ पर आपको support और रेजिस्टेंस चेक करनी है। सेल सिग्नल मिले तो रेजिस्टेंस के पास मिले तो ज़्यादा बेटर होगा, और बाय सिग्नल मिले तो support के पास मिले तो ज़्यादा बेटर होगा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thanks for watching.